आ जाओ भाई। हाँ हाँ, पक्का पक्का, लिंक शेयर कर दिया मैंने। अच्छा, आ गए। बस एक सेकेंड।
सर ये कटना नहीं चाहिए, ये जो आपने कुर्सी में तौलिया सेट किया ना, ये कटना नहीं चाहिए वीडियो में से।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं कटेगा, याद रखना।
आप नॉर्मल बोलो। आप मैंने इधर से कम की थी क्योंकि पिछली बार बहुत ज्यादा आ रही थी। हाँ जी, चल ही रहा है सब सर। और सुनाओ, क्या हाल चाल है?
बस बस बढ़िया एकदम।
स्वास्थ्य कैसा चल रहा है आपका?
स्वास्थ्य तो बस चल रहा है, मतलब स्वास्थ्य के बारे में बात की जाएगी।
की जाएगी part of podcast।
Part of podcast मतलब होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसी चीजें ना जो सुनने वालों को भी पता होना चाहिए। हर किसी को ये चीज पता नहीं होती। जैसे मैं अगर अपने बारे में बात करूं तो बचपन से मतलब बस चलते आ रहा था, खाना पीना ये वो ध्यान देते नहीं अपन, और बाद में जब रिजल्ट आते हैं टेस्ट के तो पता चलता है।
पास नहीं हुए।
हाँ <laughs> फेल हो गए।
<laughs>
तो
नहीं, पर उसमें परसेंटाइल आपका अच्छा आया होगा ना।
हाँ, देखो इसमें ऐसा है कि मैंने 2 दिन में नॉर्मल कर लिया था। मतलब जब मैं मेरा फर्स्ट टाइम कैसे हुआ था, अपन स्टार्ट कर ही देते हैं यार।
शुरू ही है, मैं तो शुरू ही है सर।
हाँ हाँ
आप अनस्क्रिप्टेड वाले बंदे हैं आप तो वैसे भी।
हाँ। तो हुआ ये था कि मतलब जब मेरा बैंक में नौकरी लगी थी तो उस समय ऐसा हुआ था, तब तक तो घर पे रहते थे और उस समय तक पैसे वैसे मिलते नहीं थे।
हम्म
यूट्यूब नया नया स्टार्ट हुआ था तो कुछ 1-2 महीने पहले ही कुछ पैसे आए थे। तो उससे पहले तो कुछ मतलब मंगाना बाहर से होता नहीं था, खाना पीना बाहर का कुछ होता नहीं था।
हम्म
घर पे ही जो मम्मी बना के दे रही है देसी के खाने, बस वही सब खाना वाना।
हम्म हम्म।
अब बैंक में जॉब लगी तो दिक्कत ये हो गई कि अब घर से दूर, अब वहाँ क्या करें, तो वहाँ हर दिन का कुछ ना कुछ, कभी कहीं बाहर से ला रहे हैं, कभी कुछ बाहर का खा रहे हैं, मतलब ठेले में जाके चाट पकौड़ी गुपचुप ये सब चीज़ें खा रहे हैं, डोसा इडली सांभर वड़ा समोसे यही सब चीज़ें खाते रह रहे हैं।
पूरी मौज।
बस मौज ही मौज थी 7-8 महीने की। और उसके बाद दिक्कत ये भी हो गई ना कि जब जॉब छोड़कर वापस आया तो उस समय ऐसा था कि अब तो पैसे भी आने लगे हैं, अब तो कमा भी रहे हैं, मतलब इधर से भी कमा, यूट्यूब से भी आ रहा है पैसा, प्लस अपना जो वहां पर 7 महीने जॉब किए वहां से भी आ रहा है, तो कहीं ना कहीं से मतलब पैसे तो आ रहे हैं, अच्छी सेविंग भी हो रही है।
डबल पैसा डबल खाना।
<laughs> खाना डबल। अब तो हर दिन KFC और हर दिन मैकडी, क्योंकि जहां मैं पोस्टेड था वहां तो पूरा मतलब रूरल एरिया था, वहां ये सब चीजें मिलती नहीं थी। तो यहाँ तो अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट से कहीं कभी डोमिनोज से पिज्जा मंगा रहे हैं, KFC से मंगा रहे हैं, मैकडी से मंगा रहे हैं। तो हर दिन हर दिन कंटिन्यू चलते रहा चलते रहा चलते रहा। पता चला नहीं उस समय कि कुछ ऐसा भी होता है कि आगे जाके समझ में आए, मतलब पता तो था लेकिन ध्यान कहाँ देते।
हाँ,
तो बस वो फिर जब टेस्ट करवाया गया, जब वो एक प्रॉब्लम आनी चालू हुई ना कि सांस फूलने लग गई और अचानक से मतलब बोलते बोलते एकदम ऐसा लगता था कि दिल की धड़कनें रुक गई, तो ये सब चीजें होने लगी। तो फिर टेस्ट करवाए, पता चला कोलेस्ट्रॉल तो यार मतलब पार है,
हम्म।
मतलब कोई लिमिट लिमिट नाम की तो कोई चीज ही नहीं थी। 150 200 उसका जो नॉर्मल रेंज है, नॉर्मल छोड़ो हाई हाई का भी जो उसने रेंज दिया था ना, उस रेंज से भी पार था। फिर थोड़ा समझ में आया कि नहीं यार इस पर कंट्रोल करना पड़ेगा, लेकिन तब तक आदत लग चुकी थी। और तुम्हारा क्या बताओ, खाने पीने का मतलब कैसा रहता है सीन?
सर ऐसा है, वही आपकी वाली बात है, पंजाबी हैं, खाना तो देखो खाना वो वही बात होती है, वो जो खाने वाला सीन होता है ना कि खाना ही है, आप जैसे बताओ कुछ कुछ चलता ही रहता है।
हम्म हम्म।
बट पता क्या है, एक मेरी खुद की आइडियोलॉजी होती थी जो मेरे को खुद को ही ना काटती है आके वापस आके। मैं क्या बोलता था जब मैं कॉलेज में होता था ना, मैं बहुत ज्यादा, जैसे कॉलेज में तो शौक भी होता है, जिम जा रहे हैं कॉलेज में, रनिंग सुबह सुबह उठ के 5 बजे रनिंग जा रहे हैं। तो उस पॉइंट पे ना मैं बड़ा कमेंट करता था, जो बड़े लोग होते थे ना, जो कुछ बन जाते थे या कुछ, मैंने कहा यार ऐसी सक्सेस का क्या फायदा है, अपना हेल्थ ही खराब कर लिया, ऐसी सक्सेस का क्या फायदा है, अपनी हेल्थ ही खराब कर ली। तो जब ये चीज़ होती थी ना, तो मैं ऑटोमेटिकली वो चीज़ मेरे को अपनी कही हुई याद आ जाती है जब मैं कुछ ज्यादा इंटल, जैसे नॉर्मली तो चलता ही रहता है, जैसे हफ्ते में एक आध बार कभी हो गया। तो अभी जो मैंने स्टार्ट की हुई, एक बार मैं इंटरप्ट करूंगा ना, एक पर्सन ने कुछ डिलीवर करना था और उसका कॉल आ रहा होगा एक।
ठीक ठीक।
हेलो। हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा।
चलो मैं बाहर आता हूँ, एक मिनट रुको। सर एक मिनट। सॉरी सर, इंतजार कराया मैंने आपको, एक स्टैंड मंगाया हुआ था, बस वो डिलीवर करने आ गया था बंदा।
चलो कोई नहीं, अभी फ्री फ्री है।
फ्री फ्री है।
आज सिर्फ पॉडकास्ट चलेंगे अब शाम तक।
कहाँ थे हम? हेल्थ वाली बात ना, तो देखो सर, तब वो वाली बात ना दिमाग में बार बार लगती है, हो तो जाता ही है, खाते पीते रहते हैं, कभी कुछ कर रहे हैं कभी कुछ कर रहे हैं, बाहर जा रहे हैं तो खाया ही जा रहा है। बट वो चीज़ रिमाइंडर रहता है कि खुद ही अपनी जिस आइडियोलॉजी के ऊपर हमेशा से अपनी बात रहती थी कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ये लोग ऐसा क्यों करते हैं, जब सक्सेस मिल जाने के बाद ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ क्यों कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं, वो याद आता रहता है। तो अभी मेरा जो करंट शेड्यूल फॉलो हो रहा है, मैं हफ्ते में 5 दिन तो इंटरमिटेंट फास्टिंग करता हूँ, जिसमें 16 घंटे में कुछ नहीं खाता। मतलब रात को लास्ट मील जो ली 10-11 बजे के बाद, उसके बाद 2 बजे दोपहर को मील लेता हूँ, ब्रेकफास्ट स्किप करता हूँ। तो वो स्किप रहता है ना, तो बॉडी को नेचुरली टाइम मिलता है सब जो कंज्यूम किया हुआ है उसको सेटल करने का। तो 5 दिन होता है, सैटरडे संडे छोड़ देते हैं ताकि बैलेंस भी बना रहे, नहीं तो फिर एक तरफा हो जाएगी फिर बात, वो भी जरूरी है। सैटरडे संडे छोड़ देते हैं। अभी आज आलू के परांठे खाए हुए हैं। <laughs>
<laughs> आज मेरा भी मतलब ऐसा मतलब चीट डे, वैसे तो मेरा हर दिन ही चीट डे रहता है, लेकिन आज चीट को भी चीट करने वाला दिन है।
चीट को चीट कर दिया, कैसे किया बताओ तो।
अभी करेंगे मतलब आज, बस आज वैसे भी दो मैच हैं, बैठेंगे आज 3:30 बजे।
आज वैसे देखा नहीं मैंने किस किस का है।
आज सीएसके और एमआई का है, जो कि मतलब सबसे मजेदार मैच रहेगा ऐसा मुझे लगता है। बाकी देखते हैं दूसरा मैच अब कौन है।
मैं सोच रहा था टिकट लेने का, मैंने देखा यार सीएसके आरसीबी कहीं मिले तो यार दोनों फेवरेट टीम इकट्ठी मिल रही हो तो वही देखाएंगे। देखा मैच ही नहीं है दूर दूर तक, ये तो कोई कॉम्बिनेशन ही नहीं बन रहा, पहले बन गए ये वाले सारे कॉम्बिनेशन।
हम्म। तो मैच मतलब, हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं डालेंगे।
अच्छा ये पॉडकास्ट आप यूट्यूब पे डालने वाले हो? बहुत बहुत लोगों को दर्द हो जाएगा इकट्ठे देख के।
होता है देखो मतलब <laughs> क्या ही बोल सकते हैं हम, कोई वो नहीं है। हाँ, सबको पता ही है, सारे सबके साथ ही करना ही है अपने को तो। अब किसी को लगे लगे क्या कर सकते हैं।
क्या ही कर सकते हैं, ये भी ठीक है। और बताओ सर।
कमिंग कमिंग सून में भी डल गया अभी तो, बच्चे आज पूछ ही रहे थे कि सर किसके साथ है किसके साथ है।
अच्छा अच्छा अच्छा, और बताओ सर, फेवरेट डिश, मैं लेता हूँ पॉडकास्ट आपका।
तो
और बताओ सर, फेवरेट डिश क्या है आपकी?
यार मुझे वैसे तो नॉनवेज पसंद है बहुत ज़्यादा। वेज मतलब मैं खाना उतना प्रेफर नहीं करता अगर मैं बाहर का खा रहा हूँ तो, क्योंकि घर पे तो पूरा वेज ही वेज मिलता है सब कुछ, तो बाहर का जब भी मतलब कुछ मैं मंगाने का अगर रहता है कि ऑर्डर करना है या बाहर जाके खाना है तो मैं नॉन वेज प्रेफर करता हूँ। बाकी ऐसे कोई मतलब डिश स्पेशल नहीं है मेरी। एक डिश थी बटर चिकन, और वो भी एक स्पेसिफिक एक यहाँ पर ढाबा है। मतलब मेरे साथ ऐसा होता था कि कभी भी कहीं भी बाहर जा रहे हैं हम अगर, तो कहीं भी आप चले जाओ लेकिन एट लास्ट मतलब उस ढाबे में जाके मैं वही खाऊंगा। आपको जो स्टार्टर खाने कहीं भी खा लो आप, बट खाना मैं वहीं का खाऊंगा और वो बटर चिकन ही खाऊंगा। तो
हाँ, सबकी फेवरेट डिश के साथ तो ये होता ही है, वो वापस वापस आके वो पीस प्लेस होता है यार, वो लास्ट में जरूर खाना जो फेवरेट है। अब तो डॉक्टर ने लिख के दे दिया होगा दवाई में उसी को ही।
वो टेस्ट मुझे नहीं, डॉक्टर डॉक्टर <laughs> ने तो मना ही कर दिया कि खाना ही नहीं है, तो अभी तो फिलहाल लगभग बोला जाए तो 1-1.5 महीने से बंद है, मैं नहीं खाया हूँ, 1.5 महीने हो चुके हैं। बट थोड़े समय बाद थोड़ा सा करके वापस से फिर स्टार्ट करना है उसको।
आपके पीछे जो बुद्धा वाली है ऐसी सेम टू सेम मेरे पास भी है।
मेरे पास मैं मुझे ये स्टूडेंट ने गिफ्ट।
मुझे भी स्टूडेंट नहीं दी थी।
हम्म। और इसका सेम हम लोगों ने हम बाली गए थे जब हनीमून पे, तो एक बड़ा सेम साइज थोड़ा बड़ा है, वो वहां से लेके आए थे।
स्पिरिचुअलिटी फॉलो करते हो आप?
हाँ, मुझे मतलब लगता है कि ये चीजें करनी चाहिए और मतलब एक बिलीफ भी है मेरा।
क्या बिलीफ है?
मतलब ये सब चीजों में एक तो मेरा इंटरेस्ट भी है। मेरे एक भैया है, मतलब अगर उनके बारे में बात की जाए, चेतन धुप्पड़, उनका यूट्यूब है, वो फैक्ट्स और ये सब चीज़ों के बारे में बताते हैं, मंकी माइंड। और मतलब वो जिस तरीके की बातें बताते हैं।
यूट्यूब का नाम है या आपने नाम रखा हुआ उनका?
नहीं नहीं, मंकी माइंड उनका चैनल का नाम है। हालांकि यूट्यूब पे उनका इतना ग्रोथ नहीं है, इंस्टा पे वो काफी मतलब अच्छे उनके मिलियन मिलियन में व्यूज जाते हैं, फॉलोअर्स तो उतने ज्यादा नहीं है।
अच्छा
तो वो उनका मतलब जब भी उनसे मिलना होता है ना तो वो काफी सारी ऐसी ऐसी चीजें बताते हैं ना, तो एक इंटरेस्ट आता है। मतलब मैं पहले से ये सब चीजें बिल्कुल भी स्पिरिचुअलिटी की तरफ कुछ भी मतलब नहीं था, बट वो जैसे बातें बताते हैं वो सब, तो थोड़ा सा एक इंटरेस्ट आ जाता है। जैसे मैं कुछ आपसे भी सुनना चाहूंगा कि ये सवाल क्यों किया आपने।
सर, ये मतलब वही है कि <clears throat> हम कई सारे आप देखोगे नास्तिक लोग भी हैं, उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू ठीक रहता है, बट वो भी अगर आप देखोगे ना तो अगर आप उनके साथ डिस्कशन करते हो तो they close at a point कि एक एनर्जी है जो सब चीज़ें चला रही है, ठीक है। और अगर आप किसी ऐसे पर्सन से बात करोगे जो बहुत ज़्यादा डीप इनटू स्पिरिचुअलिटी है तो वो आपको कहेगा हमारा भगवान चला रहा है। सो it's energy, भगवान कोई ना कोई है। जब सब क्रिएशन होती है तो क्रिएटर तो होता ही है। जब इतनी सुंदर क्रिएशन है, हर जगह इतना सुंदर सब बना हुआ है, तो क्रिएटर तो है ही। और अभी तक सर आपने भी ये चीज़ नोटिस तो की होगी, आप भी आपने करियर में इतना ग्रो किया है। मैंने ये चीज़ बहुत जल्दी नोटिस कर ली थी जब I think कुछ कॉलेज के टाइम पे जब मैं मैथ्स पढ़ाता था, होम ट्यूशंस वगैरह देता था बहुत कुछ उस समय, कि यार जो भी फेवरेट चीज़ है ना मेरी, जैसे मैंने ले ली ना, उसका क्रेज खत्म हो गया 2 दिन में। सो हम खुद ना एक बहुत बड़े एक बॉडी जो है ना ये हमारी, या हम खुद जो है एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है अनलिमिटेड डिजायर्स का, खत्म ही नहीं होती। आप बड़ी से बड़ी चीज आज जो सोच सकते हो कि आज से 5 साल बाद मुझे ये लेना है, ये लेना है, आज मुझे इतना बड़ा बनना है कि मुझे फॉर एग्जांपल एक अगर हम मटेरियलिस्टिक फॉर्म में देखें तो एक पर्सन कुछ सोचता है कि मुझे आज से 5 साल बाद ऑडी लेनी है, वो सबसे बड़े वाली, कुछ और टॉप क्लास की, तो पर उसका क्रेज 2 महीने के अंदर खत्म हो जाएगा। 2 महीने के बाद वो किसी यूजुअल गाड़ी की तरह ही फील होगी। आपने भी बहुत अच्छी गाड़ी ली रिसेंटली, आपने भी ये चीज़ फील की होगी, लेने से पहले बहुत मजे थे, बहुत फील होती थी कि बहुत बड़ी चीज़ है, अब नॉर्मल ट्रीट करते हो, ठीक है गाड़ी तो है, कोई क्या बड़ी बात है।
हाँ, यस।
सो ये मतलब नेचुरली आपको जब ये फील होने लग जाएगा ना कि यार हम तो इसी चीज़ से बने हुए हैं, हम तो हर दूसरे दिन कोई नई चीज़ मांगेंगे, 2 दिन में खत्म होगा उसका क्रेज और वो फिर ऐसे ही चलता जाएगा, अनलिमिटेड डिजायर्स हैं। सो इसको कहीं ना कहीं तो रोकना पड़ेगा, कुछ तो होगा जो परमानेंट हैप्पीनेस दे सकता है हमको। तो we are seeking happiness मेरे हिसाब से, हम खुशी ढूंढ रहे हैं हर चीज़ में, छोटी से बड़ी चीज़ में हम खुशी ढूंढ रहे हैं। तो हम खुशी ढूंढ रहे हैं तो कुछ तो ऐसा होगा जिसमें परमानेंट खुशी मिलने वाली है हमको। सो यहाँ पे इस चीज़ का इन्वॉल्वमेंट स्टार्ट होता है। जो जिसने पाया है वो तो आपको बोलेगा कि इससे ऊपर कोई चीज़ नहीं है। हम जैसे लोग तो सीकर्स हैं, अभी शुरू कर रहे हैं, सोच रहे हैं, बात कर रहे हैं, लोगों के बारे में सुन रहे हैं, जान रहे हैं, अलग अलग गुरु से जान रहे हैं, अलग अलग स्पिरिचुअल जो लोग हैं जिन्होंने अचीव कर लिया एक पॉइंट पे, उनके बारे में पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं। तो उस लेवल पे जब वो लोग पहुंच जाते हैं, अपनी ग्रोथ उस लेवल पे ले जाते हैं, तो वो आपको ये बोलेंगे कि this is the eternal happiness, this is the permanent happiness, जो किसी और चीज की मोहताज नहीं है।
तो अगर हम छोटी मोटी मटेरियलिस्टिक चीजों में खुशी ढूंढने के लिए दिन भर, दिन में 24 में से 16 घंटे एफर्ट मारते रहते हैं, सो जब हमें थोड़ी सी इस बारे में अवेयरनेस बढ़ने लगेगी तो हम उसकी तरफ भी थोड़ा सा झुकेंगे तो सही। तो इसीलिए मैंने भी आपसे पूछा था कि आपका क्या प्रोस्पेक्टिव है इसको लेके, क्योंकि ऑब्वियसली हम सब सुकून और खुशी की तलाश में हैं और उसको सब कहते हैं, हमें तो अभी पता नहीं ना, जिसको मिलेगा वही बता सकता है, जिसको मिला है वो सब कहते हैं कि this is the form जिसके लिए सब आगे दौड़ रहे हैं, जिसके लिए सब भाग रहे हैं।
ये तो है, ये मतलब मेरे साथ भी था एक तरीके से बोला जाए तो। जब शुरुआत मैंने की थी 2014 15 16, मतलब बहुत ही एक जिंदगी ऐसी थी ना कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि आज, जैसे आज जिस लेवल पे हूँ, ये तो मैंने कभी इमेजिन भी नहीं किया था। सिर्फ एक ये रहता था कि मतलब कभी भी कुछ रहता था ना कि तो सपने बड़े थे कि हाँ घर लेना है, गाड़ी लेनी है। आईफोन के बारे में कभी मैं सोच भी नहीं सकता था क्योंकि लाख रुपए का फोन, मतलब ऐसा सोचता था कि लाख रुपए का कोई फोन भी ले सकता है क्या, क्योंकि मैं उस समय 5 या 6 हजार रुपए का फोन लेता था। तो मेरे पास एक ही फोन था, मतलब लेता था क्या, एक ही था। तो मैंने कभी सोचा नहीं था ये सब चीजें। लेकिन जब चीजें बढ़ते गई बढ़ते गई आगे होते गई ना, तो पहले ये जो ऐसा डिजायर्स आप बोल रहे हो, ये चीज होती है। अभी ये जो प्ले स्टेशन के यहाँ पर कैसेट्स पड़े, ये चीज भी था कि कॉलेज टाइम पे, स्कूल टाइम पे जब हम प्ले स्टेशन खेलने बाहर जाया करते थे तो लगता था यार कि प्ले स्टेशन होना चाहिए, 40-50 हजार रुपए का है। तो मैंने खरीदा, लेकिन आज तक मैंने उसको 2 घंटे से ज्यादा भी यूज नहीं किया है। बस वो खरीदा और बस वो रखा हुआ है।
प्ले स्टेशन वाला बचपन में देखते थे ना, दोस्त लेके आते थे, और एक दिन पापा को बोला ला दो, छोटे थे तो उन्होंने कहा कितने का आता है, मेरे को भी नहीं पता था, पूछ के आया, काफी महंगा था। उन्होंने बोला पढ़ ले बैठ के। <laughs> तो क्या नाम है, तो उस टाइम पे होता था यार दोस्तों के पास से लेते हैं लेते हैं लेते हैं, बट जब समझ आ गया ना, जैसे ये बात मैं कह रहा हूँ कि ये जब आपको थोड़ा फील होने लग गया, समझ आना भी बहुत बड़ी स्टेज है, हम अभी वहां तक नहीं पहुंचे हैं, बट थोड़ा सा जब अवेयरनेस शुरू हुई है कि यार ये सब कुछ नहीं है, हम सब वही है इकट्ठा कर करके ना फिर इन सब चीजों को भूल जाते हैं और कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ परमानेंट वो थोड़ा सा डोपामिन रिलीज होता है यहाँ से और उसी टाइम ही खत्म, उसका मजा खत्म, फिर आप और बड़ा मजा चाहिए जिंदगी में, तो ये बड़े मजे की तरफ ही भाग रहे हैं बस, और कुछ नहीं है। तो उसके बाद से फिर थोड़ा हाथ भी खींच लिया मैंने, अब कंट्रोल कर लिया काफी कि भैया जिसमें एक्चुअल में खुशी मिलती है खुद को भी और दूसरों को भी, वही काम करो। ये अपनी जो ये बिना बात के बड़े बड़े एक्सपेंडिचर्स है ना, जिसका कोई मतलब नहीं है, उसको कंट्रोल कर लेना चाहिए।
ये तो है, ये काफी अच्छी बात है कि जल्दी समझ गए, मैं बहुत लेट समझा इस चीज को।
समझ गए ना? <laughs>
समझ गया लेकिन।
और बताइए सर,
एक सेकेंड। अच्छा, इसका कहना है कि सर इसको ना थोड़ा सा उसी लेवल पे लेके जाओ, स्पिरिचुअलिटी और ये सब में थोड़ा डीप में जाओ इसमें बोल रहा है।
इनका नाम क्या है जो बैठे हैं और स्पिरिचुअलिटी पे लेके जाएं इसको?
तो इसका ये कहना, मतलब मेरे साथ एक्चुअल में ना कुछ कुछ चीजें हुई हैं जो मैं इन लोगों को बताते रहता हूँ, तो वो सब चीजें थोड़ा सा।
करते हैं सर, ओपन अप करो सर, मुझे तो कोई वो नहीं है, जिसमें मजे आने चाहिए बात करने में।
हाँ, मजे आने चाहिए।
बैंकिंग की बात तो पूरा दिन करते ही रहते हैं, बैंकिंग के ठीक है, वो तो बहुत है, मतलब अबंडेंस है उस नॉलेज की तो यूट्यूब पे पहले ही।
हाँ वो तो स्पिरिचुअलिटी और ये सब चीजें जो हम बातें कर रहे हैं, इससे मैं एक चीज पूछना चाहूंगा, आप मतलब भूतों पे विश्वास करते हैं, भूत प्रेत आत्माएं?
सर देखो, अभी हमको ये चीज़ समझनी चाहिए ना कि ऊपर वाले ने जो भी बनाया ना बहुत ही बैलेंस तरीके से बनाया है। ठीक है, हर चीज़ है, हर सिक्के के दो पहलू हैं। अगर आप देखते हो कि अमीर है तो गरीब लोग भी हैं, बारिश आती है तो धूप भी निकलती है। तो मेरे हिसाब से मेरा मानना है एज ऑफ now, मतलब ऐसा कुछ है कि मैंने कुछ पर्सनली एनकाउंटर नहीं की ये चीज़ कभी, बट मेरा मानना है कि बैलेंस तो है ही हर चीज़ में। अगर पॉजिटिव एनर्जीज है तो नेगेटिव तो है ही। बट दूसरी तरफ मेरा इस बात का भी मानना है कि ये हमारे अंदर की ताकत और कमजोरी पे बेस्ड है। अगर हम कमजोर फील करते हैं ना तो ये सब चीजें हम पे हावी होती हैं। बट अगर हम अंदर से ताकतवर है ना, अंदर से ताकतवर, मेरा इसमें कई सारे मतलब हैं, स्पिरिचुअलिटी, बिलीफ और बेसिकली इन चीज़ों के बारे में ओवर थिंक करना, और सारे कई सारे फैक्टर्स आते हैं इसके अंदर। तो अंदर अगर हम कमजोरी दिखाते हैं ना तो ये सब चीज़ें हम पे तब हावी होती हैं। बट ऑब्वियसली जैसा कि आपका सवाल था, मेरा मानना है दोनों चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं।
तो ऐसा मतलब आपने तो वैसे बता ही दिया, ऐसा कभी आपके साथ कुछ मतलब आपने फील नहीं किया कभी भी, या किसी ने आपके मतलब रिलेटिव्स में, फैमिली में किसी ने कुछ ऐसा
नहीं सर, जब तक खुद ना, जब सर कही सुनी बातें तो बहुत होती हैं, और मतलब ये तो मैंने सीख लिया है काफी समय से कि कही सुनी बातों पर विश्वास ना के बराबर ही करो, क्योंकि वो चाइनीज विस्पर होता है ना सर, एक ए ने बी को कुछ कहा, बी ने सी को कुछ कहा, सी ने डी को, ई डी ने ई को, और करते करते जेड तक जो पहुंचा वो कुछ और ही हो गया।
हम्म।
वो गाल की गाली बन गई सर, वो उसने बात गाल की की थी कि क्या लाल गाल है, वो गाली बन गई लास्ट तक। <laughs>
तो ये मेरा भी मानना ये तो है, काफी मतलब बातें इस बारे में होती रहती है मेरी। जैसा कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, जो मेरे भैया हैं वो जब भी आते हैं तो इस टाइप की बातें उन्होंने भी अपनी स्टोरी ये सब शेयर की हुई है, उनके साथ दिया। बट होता ही है ना कि हाँ सुने हैं, मानते हैं, अब उनके साथ हुआ है, जिनके साथ होता है वो थोड़ा सा उस लेवल पर उसको लेकर,
नहीं ऑब्वियसली सर एग्जिस्ट तो करती हैं ये चीजें।
क्योंकि मैंने खुद पर्सनली एक दो बार ऐसा मेरे साथ हुआ है कि मैंने ये सब चीजें फील की है। काफी सारे स्टूडेंट्स मुझसे ये कहते हैं, मैं सर आप कड़वे वचन बनाना क्यों बंद कर दिए? ये मेरा 2019 में चलता था कड़वे वचन, 2019-20 के आसपास, कि मैं रात को क्या करता था, मेरा खाना खाने का टाइम उस समय डिफरेंट था और रात को क्लासेस वगैरह होती थी मेरी 11 11:30 बजे तक। उसके बाद मैं खाना वाना खाता था 12 12:30। अब इतनी लेट नाइट खाना खाने के बाद मुझे ऐसा लगता था कि यार इतनी रात को खाना खाए हैं तो चलो थोड़ा टहल लेते हैं, तो मैं छत पे चले जाता था और छत पर जाकर मैं टहलते रहता था और वहां पर मैं बनाता था कड़वे वचन।
और सडनली मैंने बंद कर दिया वो चीजें। तो काफी लोगों ने पूछा <laughs> मुझसे, मेरी वाइफ ने भी पूछा कि कैसे आजकल जाना बंद कर दिए, घूमते नहीं हो आजकल, मतलब खाना खा भी लेता हूँ तो मैं यहीं अपने रूम के बाहर में ही टहल लेता हूँ। तो वो मैंने फिर एक बार बताया था कि मतलब कुछ ऐसा मैंने महसूस किया था वहां जिसकी वजह से मैं जाना बंद कर दिया था। मैं ज्यादा
बताइए सर, बताइए बताइए, इरशाद इरशाद। <laughs>
ज्यादा डिटेल <laughs> में मैं नहीं जाऊंगा, बस मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई मतलब ऐसा होता है ना कि जब मैं कड़वे वचन बनाता था ना तो मैं एकदम फुल ऑफ एग्रेशन में रहता था, मतलब बहुत गुस्से में, वो मोटिवेट करने के लिए रहता था।
हम्म
मतलब या तो मैं किसी एक पॉइंट को लेकर मैं गुस्सा कर रहा हूँ कि पढ़ क्यों नहीं रहे हो, पढ़ते क्यों नहीं हो आप लोग ऐसा, तो मतलब मैं एकदम ज्यादा गुस्से में उस समय उस वॉइस मैसेज को बनाता था हमेशा।
हम्म हम्म हम्म।
और कभी कभार ऐसा होता था कि
गुस्सा किसका होता था?
गुस्सा मतलब मेरा ही रहता था कि मैं उनको निकालना चाह रहा हूँ कि बच्चों को उस मोमेंट से, कि जैसे आप कंफर्ट जोन में बने हुए हो, क्यों बने हुए हो आप ये नहीं समझ पा रहे हो। मतलब मैं उनको मोटिवेशनल चीजें बताता था, एक स्टूडेंट की कभी कहानी बता दिया, कभी कहीं राह चलते किसी का कुछ एक मोटिवेशन बता दिया, तो ये सब चीजें बता बता कर मैं उनको गुस्सा जो निकालता था।
वही तो मैं पूछ रहा हूँ, किसका निकालते थे, घर वालों का?
नहीं नहीं, घर वालों का गुस्सा नहीं था। <laughs> अरे गुस्सा किसी का भी नहीं था 2019 में यार, कहाँ ही गुस्सा उस समय। मतलब गुस्सा सिर्फ ये चीज का रहता था ना कि जब एक बच्चा बहुत ज्यादा मेहनत कर रहा है तो तुम क्यों नहीं कर पा रहे हो, तुम क्यों एक्सक्यूजेस दे रहे हो कि मुझसे नहीं हो पाता, नहीं निकल रहा, प्री नहीं, वो सब चीजों का गुस्सा। अब जैसे एक बार मैंने वो दहेज वाली बात निकाल दी थी तो उस पर गुस्सा <laughs> निकाल दिया मैंने पूरा। यार अपनी खुद की कुछ बनाओ, ठीक है, कुछ रस्म रिवाज होते हैं कुछ जगह के, मानते हैं ठीक है, बट चेंज करोगे तब तो वो चेंज होगा। तो एक बार उस पर भी मैंने बना दिया था, काफी सारे लोगों ने बोला नहीं हम तो लेंगे, लो भैया क्या कर सकते हैं।
<laughs>
तो
ओ यार, अरे सर ऐसे कैसे? <laughs>
अरे सर दिए थे दीदी के में तो अब लेंगे भी, ठीक है लो भाई, अब हम क्या ही बोल सकते हैं भाई, हम कुछ नहीं, हम सिर्फ समझा सकते हैं भाई, एज अ टीचर हमारा काम है समझाना, समझना नहीं समझना तुम्हारा काम है। तो वो सब गुस्सा, तो अब होता क्या था ना कि मैं कभी गुस्से में बहुत ज्यादा वहां पर चिल्ला चिल्ला कर मैं वॉइस मैसेजेस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कभी बड़े प्यार से समझा रहा हूँ कि यार पढ़ लो, मैंने भी ऐसा किया है, मेरे साथ भी हुआ है, मैं समझ सकता हूँ, ऐसा वैसा करके। तो कभी प्यार से भी बात करता था। तो होता मेरे साथ ये था कि कुछ समय तक, कुछ क्या 3 4 5 महीनों तक ये कंटिन्यू चल रहा था। अचानक से ना मुझे किसी किसी दिन ऐसा फील होता था कि कोई मुझे देख रहा है, और रात को 1-1:30 बजे कोई मुझे देख रहा है, क्योंकि मैं ऐसे मोबाइल में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रिकॉर्ड करते करते ऐसे जैसे देखता था ना, अचानक से कोई देख रहा है ऐसा मुझे लगता था, लेकिन कोई नहीं होता था वहां। और ये चीज मुझे 2 बार 3 बार 4 बार फील हुई। और जब मैंने बंद किया उस समय मुझे ऐसा फील हुआ था कि जस्ट मेरे पीछे ही कोई है। उसके बाद मैंने बंद ही कर दिया जाना फिर छत पे, क्योंकि
सर वो तो कोई बड़ी बात नहीं। आप जब भी आप कहीं पे अकेले होते हो ना, ये फील आने, ये नॉर्मल है सर, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, ये हो जाता है कई बार पार्ट, मतलब आप कभी भी अगर हो ना, तो बचपन में अक्सर ये होता था ज्यादा, और इवन अभी भी if you overthink about this ना, तो you will feel it again.
ये
आप ओवर थिंक करो, एक बार नीलेश को रूम से निकाल दो और कमरा बंद कर दो, लाइट बंद कर दो, आईज क्लोज करके बैठ जाओ, आप फील करो आपके चेयर के पीछे कोई बैठा है, 2 मिनट के अंदर ही फील होने लग जाएगा।
नहीं, अब नहीं होता, अब मैं जाता
अब पर वो पता है क्या है, वो इन अंदर की है हमारी, वो वही मैं बोला ना, when we show the weakness from inside ना, जब हम अंदर से कमजोरी दिखाते, कमजोरी दिखाने का मतलब है एक थॉट आया, नेगेटिव थॉट आया, आपने उसको होल्ड कर लिया, मुझे फील हो रहा है, फील हो रहा है, फील हो रहा है, कोई है, कोई है, कोई है, तो ऑटोमेटिकली आपको एयर में भी ऐसा ही कुछ फील होने लग जाएगा कि किसी को लग के आ रही है।
नहीं। बट यार ये वो चीज नहीं थी, क्योंकि ना देखो मैंने फील किया और मैं हमेशा से, मुझसे मेरे घर वाले भी बोलते थे कि इतनी रात को ऊपर मत जाया कर, और मैं ऐसा था यार कुछ नहीं होता है, सब फालतू है, बकवास है, ये सब चीजें, मैं नहीं डरता। मेरी वाइफ को भी लगता था कि नहीं ऊपर मत जाया करो ऐसे रात को, इतना 1-1:30 बजे रात को नहीं जाना चाहिए। ऊपर से फिर क्या है ना, मैं बुरा भी बोल देता था, अरे और कौन क्या उखाड़ लेगा, मतलब इस टाइप से मैं बोल भी देता था, अरे कोई क्या कर लेगा मेरा। तो ये सब चीजें ना मैं बहुत ज्यादा जब करने लग गया था ना, उसके बाद मेरे साथ ये सब चीजें होने लगी। और सिर्फ यही नहीं था, एक चीज आपको और बताता हूँ कि मेरी बॉडी में जैसे कुछ ऐसे खरोच लगती है तो उसके बाद कुछ 2 दिन के बाद उसके ऊपर एक ब्लैक लेयर नहीं आ जाती, ये आना चालू हो गया था बॉडी में। कभी यहाँ है, कभी यहाँ है, कभी इधर है, मतलब ये मेरे लिए बहुत ज्यादा था। उसके बाद मैंने बंद ही कर दिया मैं ऊपर जाना। फिर अब मैं ऊपर अगर जाता भी हूँ तो अकेले ज्यादा नहीं रहता, ज्यादा अगर मैं अकेले जाऊंगा भी तो ज्यादा से ज्यादा शाम 7-8 बजे तक। इतनी रात को तो मैं जाना ही बंद कर दिया हूँ। और अगर इतनी रात को मैक्स टू मैक्स मैं रहता भी हूँ 12 12:30 तक, तो कोई ना कोई साथ में रहता है तभी रहता हूँ।
एक क्लास लगा लो ना ऊपर, बच्चे भी देख लेंगे।
अरे ऊपर चिकन वगैरह बनाते रहते हैं ना छत पे, तो साथ में रहते
नहीं तो ऊपर क्लास ही लगा लो, मैं तो कह रहा हूँ एक दिन
कर सकते हैं यार, लेकिन
कैमरा वैमरा ले जाओ ऊपर बैठ के, ऐसे कि बच्चों देखो, ऐसे मतलब रख के सामने, और बच्चे देख रहे होंगे और उनके सामने लाइव, और क्लास रखना ही 11 से 12:15।
<laughs> 11 से 12:15 तो ये हम्म।
<laughs> और आप अकेले तो होगे नहीं, 2-2.5 हजार बच्चा आपके साथ है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है।
अरे तो 2-2.5 हजार बच्चा ऑनलाइन है ना, मेरे साथ तो नहीं बैठा ना, मेरी तो हालत खराब हो जाएगी ना।
साथ है सर, साथ है, साथ है, साथ है।
उस उस समय चार, उस समय जरूरत नहीं पड़ेगी फिर, 4 और 8 होते हुए।
अरे नहीं है सर, ठीक है, वही बात है, अगर आपको डाउट है तो अवॉइड करो, और
हाँ नहीं, मैं अवॉइड ही कर रहा हूँ अभी ये सब चीजों को। और वैसे ये मैं रुद्राक्ष वगैरह भी पहनने लग गया था उसके बाद, तो मतलब काफी ये बहुत पुरानी बात है, मतलब उसके बाद से फिर ये फील नहीं हुआ। मैंने मतलब बहुत कुछ किया, मतलब पूजा पाठ में भी थोड़ा ध्यान देने लगा।
हम्म
एक रुद्राक्ष की माला मैं पहनता हूँ अभी।
हम्म
वो मतलब मुझे वो काइंड ऑफ मतलब ऐसा नहीं था कि मुझे पहनना था, किसी ने बोला पहनो, ऐसा नहीं था। मैं गया हुआ था किसी के पास और वो एक दीदी थी जिनके पास गए हुए थे हम, तो उन्होंने पहना हुआ था। वो काफी मतलब बड़ी माला थी और पूरा उस पे कुछ कुछ लगा हुआ था, भैरवी एंड समथिंग समथिंग।
हम्म
तो मुझे वो काफी अच्छा लगा। मैंने बोला कि दीदी ये चीज सेम मुझे मिल सकती है?
हम्म।
उन्होंने बोला मिल सकती है। तो फिर मुझे मतलब मेरे जो साथ में थे गए थे वो भैया भी और मेरी वाइफ भी, उन लोगों ने बोला कि इसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं रुद्राक्ष पहनने के, ऐसा। तो उन्होंने दीदी ने कहा कि नहीं ऐसा कुछ नहीं होता।
मैं भी ऋषिकेश गया था तो उन्होंने कुछ ऐसा बोला तो था कि इसका कुछ होता है ऐसे।
हाँ, इसके रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस आपको फॉलो करने पड़ते हैं, तो ये सब। तो दीदी ने सिंपल ये चीज बोली कि अगर आप पहन रहे हो ना, मन में वहम बस मत पालो, जैसा करना है आप करो, आपकी मर्जी है। बस मन में वहम मत रखना कि मैं ऐसा नहीं करूंगा तो ये हो जाएगा।
The same thing I told you sir. अंदर की कमजोरी इम्पैक्ट डालती है, बहुत इम्पैक्ट डालती है, साइकोलॉजिकली बहुत इम्पैक्ट डालती है।
हम्म।
और वो इफेक्ट ना हमारे अंदर से ना बाहर जाता है, वो एनर्जी रिलीज होती है।
ये तो है।
इसीलिए वो भी एक कॉन्टेक्स्ट बना हुआ है ना एफर्मेशंस का, कि मतलब देखा जाए तो उसको सही तरीके से किया जाए तो फायदा है, नहीं तो सुनने में कई बार बहुत बेतुकी लगती है कि आप अपने आप को रोज उठ के ये बोलो, ऐसा करना है ऐसा करना है, you are powerful, ये वो।
हम्म हम्म।
बट हाँ, अगर उसको सही तरीके से किया जाता है ना एफर्मेशंस को, तो मैं पर्सनली भी यूज करता हूँ कई बार, बट टाइम के साथ आप उसको सही से मास्टर कर लो तो बहुत पॉजिटिव एनर्जी भी देता है वो।
और लाइफ में कभी ऐसा कुछ फील हुआ कि कोई कोई चीज मतलब आप कर रहे हो कुछ चीज पाने के लिए आप कोशिश कर रहे हो तो उसके लिए बहुत ज्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ रहे हैं, या मतलब जल्दी मिल जाती है तुरंत, लेस एफर्ट्स में?
सर ये तो समझ आ गया है कि लाइफ जो है ना वो मुश्किल तो रहेगी हमेशा ही सर। कुछ भी चीज़ सर आसानी से तो नहीं मिलती है। बट आप एक तो समझो कि आप दो सर, दो साइड होती है। एक बंदा है जो रोता रहता है, मेरे मेरे साथ ये नहीं होता, मेरे साथ वो नहीं होता, मुझे ये नहीं मिलता, मुझे वो नहीं मिलता, मैं करता हूँ नहीं मिलता। एक है कि सर लास्ट मोमेंट तक फाइट लेंगे, नहीं हुआ तो कम से कम अपने आप पे तो विश्वास है कि जोर तो पूरा लगाया था। मैं ये आइडियोलॉजी पे शिफ्ट हो गया हूँ। कॉलेज में मैं रोता रहता था, कॉलेज में मैं वो वाला था बच्चा बच्चा जो मिलता नहीं था कुछ तो रोने लग जाता था, अरे यार मेरे साथ क्यों नहीं होता ऐसा, यार मेरे साथ मुझे क्यों नहीं आपने डांस कंपटीशन में सिलेक्ट किया, मुझे क्यों नहीं, क्या नाम है, क्लास में जब फलाना कुछ हुआ तो मैं क्यों नहीं कंसिडर किया गया, या फिर कोई ऐसे घूमने गए तो यार उन दोस्तों ने मुझे क्यों ट्रिप में कंसिडर नहीं किया। तो मतलब ऐसी पचासों बातें थी कि जिसके अंदर मैं अपने आप को विक्टिम बना देता था। अब मैंने ये समझ लिया है कि छीनना पड़ता है सर, मिलता नहीं है इस दुनिया में। सारे बहुत ही ज्यादा आप बात देखोगे ना तो रूथलेसली, निर्दयता के साथ लोग लगे हुए हैं। आपको अगर आपने छीन के नहीं खाई तो आपकी रोटी कोई और खा जाएगा।
ठीक है,
ये तो मैं भी एग्जाम्पल देता हूँ समोसे वाला।
समोसे वाला, बस वही बात है सर। क्यों अब ये बच्चों को भी पता है सिलेक्शन में सर आपने मिस किया, आप ले लो एक हफ्ते का ब्रेक, लेने वाले नहीं ले रहे हैं, वो पढ़ेंगे। तो मुद्दा यही है सर, अपना एफर्ट अपने हाथ में है। सो सर सिंपल सी बात हो जाती है कि ना आप अपनी नजरों में नहीं गिरने चाहिए बस। और जिंदगी में सर पैसा आता रहता है, फेम आता रहता है, और हेल्थ भी ऐसी, सब चीजें टेम्परेरी हैं। बट आपको अपने अंदर आप खुद को लेके कैसा फील करते हो ना, वो बहुत जरूरी है। और आप खुद को लेके अच्छा तभी फील कर पाओगे जब खुद की नजरों में आप बोलोगे कि तूने कुछ कमी नहीं छोड़ी थी। अब मिला नहीं मिला वो तो ऊपर वाले की मर्जी है सर।
ये तो है, देने वाला जब भी देता देता छप्पर फाड़ के।
सर वो मेरे हिसाब से ना उस ऊपर वाले का और अपना ना सन एंड फादर का रिलेशन होता है मेरे हिसाब से। एक बाप ना अपने बेटे को तभी देता है जब वो उसको लायक समझता है।
हम्म। हम्म। ये तो बहुत अच्छी बात कही आपने।
हाँ, तो और वो जैसे एक बाप के सामने सर आप रोते रहो ना, वो बोलेगा तू नहीं संभाल पाएगा, वो देगा ही नहीं। सर आप मान लो आप जिद कर रहे हो, आप थर्ड फोर्थ क्लास में, फर्स्ट सेकंड क्लास में हो, आप जिद कर रहे हो पापा गोल्ड की रिंग चाहिए इतनी मोटे वाली, आपके पापा के पास पैसे भी है ना, फिर भी नहीं लेके देंगे क्योंकि आप संभाल नहीं पाओगे, घुमा दोगे आप। आज आप मांगो, दो लेके देंगे।
नहीं। <laughs>
वो सर प्रैक्टिकल, वो सर स्पेसिफिक मत होइए।
बोलेंगे अब तो तू कमा रहा है खुद ही ले ले।
<laughs> नहीं वही बात है सर, कहने की बात है कि वर्दी वाली बात है। जब उनको लगता है ना कि, जब ऊपर वाले को लगता है ना कि इसने इतना घिस दिया है कि ये वर्दी है, फिर वो आपके लिए कमी नहीं छोड़ता सर कभी।
हाँ हम्म।
आप सर मेन बात है कि एक तो बेईमानी नहीं होनी चाहिए, आपके अंदर आपका पर्पस क्लियर होना चाहिए।
हम्म।
आप अगर बेईमानी से कर भी लोगे टेम्परेरी ये चला जाएगा। आप ईमानदार रहो अपने काम के साथ, ईमानदार हो, किसी का दो पैसा नहीं चुराया, जो कर रहे हो अपने लिए कर रहे हो या किसी दूसरे के लिए कर रहे हो और गलत नहीं कर रहे हो, तो आप उसकी नज़रों में वर्दी हो, फिर आपकी मेहनत रंग लाती है। मेरा ये मानना है, जैसे आपने सवाल पूछा था कि जल्दी मिल जाता है, बहुत 50 चीजों की ट्राई करते हैं तो 5 मिलती हैं सर, बट खुशी रहती है कि बाकी 45 के लिए भी इक्वल मेहनत करी थी।
बिल्कुल। ये चीज तो मैं भी मानता हूँ कि मतलब अगर एक किस्मत पे मैं बहुत ज्यादा मतलब बिलीव करता हूँ, पता नहीं आप करते हो कि नहीं, मैं किस्मत पे भी बहुत ज्यादा बिलीव करता हूँ। और दूसरा मैं ऊपर वाले पे बिलीव बहुत ज्यादा करता हूँ, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं ना एक ये बात है, शायद मैंने अपनी क्लास में भी एक बार बताया था स्टूडेंट्स को कि जैसे अगर मैं किसी चीज के लिए परेशान हूँ, मान लो अगर मेरे पास अभी पैसे नहीं है, मुझे अगर मान लो 2 दिन बाद रेंट देना है या 3 दिन बाद मुझे रेंट देना है, तो ऐसा होता है कुछ ना कुछ करके कहीं ना कहीं से पैसे आ जाएंगे।
तो वो हो ही जाता है। जैसे अगर मुझे मान लो कहीं जाना है और कोई भी ऐसा कुछ बन नहीं रहा है जाने का, वहां पर ना टिकट्स है ना कुछ, कुछ ना कुछ ऐसा होगा, एक दिन पहले टिकट्स हो जाएंगी, एक दिन पहले पूरा प्लान बन जाएगा और वो चीज सक्सेसफुल हो जाती है। तो मतलब ये चीज पता नहीं, या तो किस्मत या तो ऊपर वाला, बस ये दो चीजें बोल सकता हूँ मैं, क्योंकि इस चीज के लिए तो कोई मेहनत लगती नहीं है, ये तो अचानक हो रही है सारी चीजें। और ये मेरे साथ बहुत बार हुआ है, जो मतलब लगता है कि यार सोचा भी नहीं था मैं कि कल जाऊंगा और कल जा रहा हूं, ऐसा हो जाता है।
Written in your destiny.
May be. तो है कुछ कुछ चीजें ऐसी। और सर बताइए आप किस बारे में और बातें हम कर सकते हैं, वैसे काफी देर का तो हो गया है।
देखो सर, आपने इसको कितना लंबा रखना है, बातें तो खत्म नहीं होती, बातें तो होती रहती हैं। बातें तो 2 घंटे और करवा लो मेरे से। <laughs>
तो एक सवाल आपसे था कि कॉलेज में आप किस टाइप के स्टूडेंट थे, मतलब?
कॉलेज में किस टाइप का स्टूडेंट था?
हाँ, सीधे साधे, अपने अपने में रहने वाले, बदमाश टाइप के।
नहीं, सीधा साधा वाला सीन तो नहीं था। बदमाशी भी सर ऐसे था। कॉलेज वाला टाइम ना बड़ा अजीब सा था। जैसे आपको भी मैंने बताया हुआ है, बच्चों को भी पता है कि मैं आईआईटी वगैरह की तैयारी कर रहा था, सिलेक्शन नहीं हुआ था। तो वो होता है ना सर, वो दिल टूट जाता है जैसे, तो दिल टूट गया था उस टाइम पे, तो दिल टूट गया था ना, तो वहां पे ऐसे लगता था कि यार अब मेरे को अपनी, पता नहीं क्यों, मैं आज हंसता हूँ उस बात पे कि पता नहीं क्यों टूट गया था भाई।
हम्म।
21 साल का, मतलब कितना उम्र होती है, 18 साल उम्र होती है 12th में, 18-19 साल, 18-19 साल में कह रहा है जिंदगी में कुछ अचीव नहीं किया। तो वो पर वो मैं उस टाइम माइंड सेट हो गया था, तो मेरे को कुछ करना है, कुछ करना है, कुछ करना है, ये मन में आता रहता था। तो मैं कॉलेज लगाओ तो मैं बहुत रेयरली लगाओ आप 20-30% और 40% ऑफ the days में कॉलेज जाता था। बाकी टाइम पे मेरा ये होता था कि मेरी सुबह क्लास होती थी, मैं होम ट्यूशन पढ़ाता था, मतलब जो मिलेगी, मतलब मैंने 6th 7th class भी पढ़ाई हुई है, 11th 12th class भी पढ़ाई हुई है, जो भी क्लास मिलती थी ना तो मैं पढ़ाता था। तो मेरा फिक्स होता था कि भैया सुबह मेरी 9 बजे क्लास है, 10 बजे भी ऐसे, फिर 11 बजे भी है, क्योंकि ट्रैवल करना होता था। ऐसे बाइक पे गए, एक जगह क्लास ली, एक सेक्टर में क्लास है, फिर वो घर पे जाके किसी दूसरे को पढ़ा के आना, वो क्लास है, ये रहता था। और कॉलेज में देखा जाए तो मैंने सब किया सर, डांस कंपटीशन में पार्ट लिया है, मतलब अच्छा डांस वांस भी कर लेते थे, तो मतलब उधर मजा आता था, मतलब करिकुलर एक्टिविटीज में रहते थे। ऐसा चुप वाला नहीं था, वो वाला था ना सबके साथ फ्रेंडली, टीचर्स भी आज भी कॉल करते हैं टीचर्स, मतलब फुल मस्ती मजाक में, ऐसे वाला रहता था, सब मजेदार वाला। बट ये है कि उस पॉइंट पे भी ना जो ये काम था ना वो एक वो देता था कि ना, एक पॉजिटिविटी देता था कि चलो कुछ तो कर रहा हूँ ना, क्योंकि हर चीज का एक पर्पज होता है।
हम्म।
वो उस टाइम पे हुआ नहीं हुआ सिलेक्शन, तो आज पढ़ा पढ़ा के इतना घिस दिया है कि आज टीचिंग स्किल्स इस लेवल पे पहुंच गई हैं कि बच्चों को बहुत इजीली समझ आ जाती हैं बातें।
चलिए, काफी अच्छा लगा ये चीज सुन के कि मतलब थे घुलन मिलन, मतलब एक होता है ना यार, एक स्टूडेंट ऐसा भी रहता है कि एक तो कुछ उस टाइप के होते हैं ना जो अपने आप को बड़ा मतलब गुंडा दिखाते हैं, हम गुंडे हैं आके, होते कुछ नहीं है।
लांबा साहब होंगे वो वाले, होंगे तो सही, बट आ जाओ इधर आओ तुम्हें मैं बताता हूँ।
<laughs> नहीं, मैं वैसा नहीं था, मैं तो कॉमेडियन था यार।
<laughs>
मैं मतलब एक तरीके से बोला जाए तो मैं एक्टिंग में अवार्ड्स बहुत जीता था स्कूल में, कॉलेज में बेस्ट एक्टर के अवार्ड्स मिले थे बहुत बार। प्लस जो स्टैंड अप कॉमेडी होती थी उसमें मतलब कुछ भी फीलर्स है, जैसे कुछ चल रहा है, कुछ खराबी आ गई, माइक की खराबी आ गई, अब आवाज इतनी तेज थी, स्टेज फियर पूरा मेरा बचपन में ही निकल गया था क्योंकि फिफ्थ क्लास से ही मैं स्टैंड अप कॉमेडी स्टार्ट कर दिया था।
तो बंद क्यों कर दी?
यार लाइफ में कुछ ऐसी चीजें हो गई ना मेरे साथ, मतलब मैं इतने बड़े वो 25 लाख का कर्ज वाला बात पता है आपको शायद, तो वो जो अब तो करता हूँ, क्लास में करते रहता हूँ
कोई चक्कर नहीं है, अब कर लो, अब तो सीन सेटल है ना ना, अलग अब ओपन माइक करते हैं।
अलग। हाँ, वो करने का मतलब कभी कभार आता है मन में कि करना चाहिए, लेकिन ना अब पता नहीं क्यों नेचर थोड़ा सा चेंज हो गया है वैसे।
ला भी बताएंगे सारे कमेंट सेक्शन में, गुड़गांव में करा दे सर का ओपन माइक एक,
<laughs>
सब आएंगे वहां पे।
बिल्कुल बिल्कुल, ये चीज तो मैं अभी भी मतलब कर सकता हूँ क्योंकि कॉमेडी के मामले में ऐसा है कि अंदर है लेकिन ना मैं बहुत ज्यादा निकाल नहीं पाता उस चीज को। क्लास में थोड़ा बहुत निकालते रहता हूँ क्योंकि वो चीज बचपन से है स्टैंड अप कॉमेडी। वहां ऐसा होता था कि मैं कोई प्रिपरेशन करके भी नहीं जाता था, अचानक से मतलब प्रिंसिपल सर खड़े हो जाते थे, लांबा बुलाओ, लांबा को बुलाओ जल्दी, बस 15 मिनट हंसाना है लोगों को, जाओ एंटरटेन करो।
<laughs>
तो बस ऐसे ही करके कुछ भी अचानक से।
सर पहली गर्लफ्रेंड कौन सी क्लास में थी आपकी?
मेरी पहली गर्लफ्रेंड बनी थी कॉलेज में, स्कूल तक नहीं थी कोई भी। स्कूल तक मतलब स्कूल तक क्रश रहे थे मेरे, सिक्स क्लास से मेरा क्रश स्टार्ट हुआ था और स्कूल में पूरा सिर्फ क्रश ही रहा मेरा। और
तो फिर सर लाजमी है ना, फिर सर कॉमेडी की स्क्रिप्ट तो बढ़िया बनी जानी है कॉलेज में, जब आप सामने स्टेज पे खड़े हो और आपकी मोहतरमा सामने अगर ऑडियंस में बैठी हैं तो ऑटोमेटिकली स्क्रिप्ट दिमाग में इतनी अच्छी बन जानी है।
कॉलेज में बल्कि बंद हो गया था, कम हो गया था कॉलेज में, क्योंकि ये सब सीन चालू हो गए थे ना मेरे। मेरा जो मेन स्टैंड अप कॉमेडी वाला था वो स्कूल में रहा है, क्योंकि स्कूल में क्या है, मैं फ्रेंड्स थे सारे, मतलब लड़कियां भी फ्रेंड्स थी, गर्लफ्रेंड मेरी कोई भी नहीं थी, एक क्रश थी और उसको भी पता चल गया था, वो राखी लेके दौड़ी थी मेरे पीछे <laughs> बांधने के लिए। और मैं ऐसा गायब हुआ था कि दो लेक्चर्स बंक कर दिए थे मैंने उस दिन स्कूल में, पहला मतलब लेक्चर बंक किया था उस दिन। तो वो वाला सीन भी था, उस सीन को भी मैंने <laughs> सुनाया था फिर स्कूल में स्टैंड अप कॉमेडी में ही कि ऐसा ऐसा है। मैं उसको, हालांकि मैंने ये नहीं बोला था कि ये रियल स्टोरी है, लेकिन वो थी रियल। ज्यादातर स्टोरीज जो मैं सुनाता था वो रियल ही होती थी। तो बस ये सब चीज़ों में रहते थे हम। और क्या ही बोले, कॉलेज निकल गया, स्कूल निकल गया। अब पुरानी बातें याद करते हैं तो ऐसा लगता है यार कहाँ से कहाँ पहुंच गए। अब तो किसी से बातचीत भी नहीं होती, मतलब अकेले।
हाँ, सब अपनी जिंदगी में बिजी हैं। अभी कल ही मेरे को फ्रेंड मिला था एक, मैं वॉक करने गया एक पार्क में तो सामने से आ गया, वो स्कूल का फ्रेंड था, मतलब वो मेरे को मिला नहीं 10 साल से और 15 साल से ज्यादा ही हो गया। तो एकदम से मिला और शक्लें दोनों की ज्यादा बदली नहीं थी, तो उसने भी पहचान लिया, मैंने भी पहचान लिया। तो एक डेढ़ घंटा बैठे पार्क में, बढ़िया से बातचीत हुई। मैंने कहा यार ये बहुत बढ़िया, इतना तगड़ा नॉस्टैल्जिया हुआ।
हाँ अच्छा, सेम क्वेश्चन, आपकी पहली गर्लफ्रेंड कब बनी?
ये नीलेश मिश्रा जी बैठे हैं ना पीछे। <laughs> सर स्कूल में ही थी वैसे तो।
कितनी गर्लफ्रेंड रही है टोटल?
नहीं ऐसा कुछ काउंट वाला हिसाब किताब नहीं है, जिसने निभाया लंबा निभाया।
तो पारुल मैम कौन से नंबर में?
नंबर, ऐसा कोई नंबर वंबर सर, तो कंट्रोवर्सी भी होंगी, गाली पड़ेगी अलग से, पिटाई होगी अलग से, क्या करवा रहे हो आप? मतलब जितना आप कह रहे हो ना ऐसे काउंट माउंट वाला हिसाब, मतलब ऐसे सोचा नहीं कभी ज्यादा, बट ठीक है, कहने की बात है, विचार मिलने वाली बात है सर।
कैसे कर दे रहे हो यार? अच्छा, एक चीज, एक बात मुझे याद आ रही है कि जब तुम्हारी शादी फिक्स नहीं हुई थी,
हम्म।
उससे 6 महीने पहले पारुल मैम आपके चैनल पे पढ़ाती थी।
हम्म। हम्म।
याद आ गई?
हाँ।
मैंने पूछा था गर्लफ्रेंड है, बोले हाँ शादी वादी की बातें चल रही है। मैंने पूछा था वही मैम है क्या जो पढ़ाती हैं? <laughs> तो उस समय मना क्यों कर दिए थे? उस समय डाउट था क्या?
नहीं मुझे डाउट नहीं था, बट वही था ना, न्यूज बाहर नहीं करनी थी अभी।
अच्छा,
तो ये होता था ना कि चलो आपने तो चलो ठीक है, आपने तो चलो किसी को बताना नहीं, एक आधे बंदे को जो ट्रस्टवर्दी विश्वास पात्र को बता दिया, वो फिर दो चार जगह ऐसे बात फैल जाती थी, तो एक थोड़ा सा अभी बाहर नहीं लेके जानी थी बात।
क्योंकि मुझे डाउट तो हो गया था उसी समय। मेरा एक्चुअली मैं फेस रीडिंग थोड़ी सी कर लेता हूँ।
सबको ही डाउट सर, बच्चे कमेंट कर में यही कह रहे थे सर, हमें तो पहले ही पता था।
नहीं, मेरे को बहुत ज्यादा वाला वो आ जाता है, थोड़ा सा फेस रीडिंग रहता है। बाकी तुम्हारे बात करने के तरीके से भी मैं उसी दिन समझ गया था कि नहीं वही।
<laughs> देखो आपको हिंट दे दिया था मैंने।
हाँ, हिंट तो मिल गई थी वही। फिर उसके बाद फिर शादी में बुलाया नहीं। <laughs> वो अलग सीन हो गया, शादी में क्यों नहीं बुलाया यार। और बच्चे मुझसे,
बताया तो था आपको मैंने। अब फिर यार लड़कों वालों का बनता ही नहीं था, आप लड़की वालों की तरफ से थे।
हाँ,
<laughs>
अब बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं आपकी शादी है उधर, और बच्चे इधर, मैं क्लास ले रहा हूँ, बच्चे सर आप शादी में नहीं गए, लड़की वाले भी नहीं बुलाए, बोल रहे नीलेश।
तो मैं पता है क्या कहता हूँ सर, जहाँ प्यार होता है ना वहीं लड़ाई होती है।
हाँ ये तो है।
और हमारी एक दो बार हो चुकी है बढ़िया, और अभी प्यार भी बहुत है, ऐसे ही चलता रहता है सर।
हमारी लड़ाई कभी हुई कहाँ है यार, मुझे तो ये नहीं समझ में आता हमारी लड़ाई हुई ही नहीं।
मिसकम्युनिकेशन ही हुई है हर बार, मिसकम्युनिकेशन।
हाँ, मिसकम्युनिकेशन ही हुई है, कभी हमारी लड़ाई है।
कोई बात ऐसी हो गई जो आपको अलग तरीके से पहुंची आप तक, आपकी कोई बात मुझ तक अलग तरीके से पहुंची, बच्चों को लगता है आपस में ही कुछ है, घर की लड़ाई में पड़ोसी फायदा उठा रहे हैं।
लड़ रहे आपस में, लड़ मर रहे हैं ये दोनों, <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं। हाँ, तो ऐसा लड़ाई झगड़े वाला तो कुछ भी सीन हमारा कभी हुआ ही नहीं है। जब भी बात हुई है हमारी अच्छे से ही बात हुई है। और हाँ कुछ हाँ मिसकम्युनिकेशंस हो जाते हैं, कुछ गलत चीजें सुनने को मिल जाती हैं, कुछ गलत तरीके से सुनने को मिल जाती हैं, कुछ गलत फहमियां हो जाती हैं जो कि बाद में दूर हो जाती हैं। तो बस वही सब चीजें हैं और
ठीक है सर, बढ़िया है। मूवी जो होती है ना सर, ऐसे सीधी सीधी ऐसे चलती रहे ना,
तो मजा नहीं आता,
मजा नहीं आता। ये भी ठीक है, ups and downs part of life.
कुछ होना चाहिए। तो बस काफी अच्छा लगा आपसे बात करके, मतलब ये पॉडकास्ट करके बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब एक फील आ रहा है कुछ एनर्जी वाला मेरे को। ऐसा लग रहा है कि यार अब तो मैं भी मतलब नाम चेंज कर देता हूँ अपना, BANKING CHRONICLE studified रख देता हूँ मैं भी।
<laughs>
आज से studified चैनल 2 होंगे।
सब एक ही है भाई, सब एक ही है अपना तो यार।
तो
कितने टाइम से बात हो रही है अपनी बात? I think 2018 या 19 से हो रही है ना।
19 से हो रही है।
और यार बढ़िया अपना कुछ सही अच्छे लंबी डिस्कशन तो याद आता है यार, एक एक घंटा सर्दी में, क्योंकि ये होता था पहले ना, हम जिस घर में रहते थे ना 18 में, तो वहाँ दो ही रूम होते थे। तो ऐसा होता है एक में भाई पढ़ रहा है, एक में मम्मी पापा और सब खाना खा रहे हैं। तो आपका कॉल ऐसे आता था ना, तो सर्दियां होती थी पर इतना मजा आता था ना बात करते करते, मैं ठंड में खड़े होकर बाहर बात कर रहा हूँ मस्त मजे से। और उस टाइम आप भी छत पे ही होते थे, मेरे को याद है।
हाँ मैं छत पे ही घूमता था।
<laughs> आपने छत पे जाना बंद किया, बात करना भी बंद कर दिया।
<laughs> बोल सकते हैं। अरे ये तो बहुत अच्छी चीज वो हुई ये बात, मतलब सच में आज तुमने निकाल दी। मेरे साथ ऐसा बहुत लोगों के साथ हुआ 2019 में, मैं बहुत लोगों से बात करता था जिनसे मैं आधा आधा घंटा एक एक घंटा रात को 12-12 बजे तक बात कर लिया करता था छत पे। वो सबसे बात करना मैंने बंद कर दिया। सबसे जब सब, हाँ जब मतलब लोग ये यार आजकल कॉल नहीं करते यार, आजकल छत पे नहीं जाता ना,
सिर्फ छत पे जाने की वजह से। ऐसे करो सर, आज जाना, मैं 11:15 बजे वेट करूंगा आपके कॉल का।
आज जाता। <laughs> चलो, पता चला वेट ही कर रहे हो, कॉल ही नहीं आया, किसी और का कॉल आ रहा है फिर तुमको।
अरे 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 अरे, सही है सर, बढ़िया सर, दोनों का 250 250 ग्राम खून बढ़ गया।
तो चलिए <laughs> रैपिड फायर राउंड करते हैं एक, कुछ 2-3 सवाल आपसे करूंगा मैं जिसके।
<laughs> ऐसे आग तो नहीं निकलेगी सर उसमें?
नहीं नहीं, ऐसा रैपिड ऐसा फायर कुछ नहीं होगा।
<laughs> चलो सर बताओ। <clears throat>
शादी के बला शादी <laughs> सॉरी, ऐसा सवाल है ना कि हंसी आ जा रही है। शादी के बाद लाइफ में चेंजेस कितने परसेंट आए?
सर 100% बदलाव तो आते ही हैं।
शादी के पहले की जिंदगी और शादी के बाद की जिंदगी, बैलेंस
हम्म। मतलब बैलेंस किस वे में?
आपके हिसाब से, मतलब बैलेंस किस तरफ झुकाव आपका ज्यादा है शादी के बाद आपको मतलब ज्यादा बढ़िया पॉजिटिव वे में रही हो?
मतलब कितनी बढ़िया, मतलब आप कह रहे हो कि जिंदगी पॉजिटिव ही हुई या फिर कुछ? मैं तो कहता हूँ सर, कि मतलब पहले ऐसे बातें डिस्कस की जाती थी सारी, अब ऐसे की जाती हैं सर, ये फर्क है। और वो अब मैं कहता हूँ कि बहुत आप कई लोग ना सर बहुत बदनाम कर देते हैं इस चीज को कई बार ना, कि ऐसे हो गया वैसे हो गया। मैं तो कहता हूँ सर, मेरी वाइफ 2 दिन के लिए भी जाती है ना अपने घर पे रहने के लिए, 2 दिन में मैं 3 बार मिलाता हूँ उसको जाके, कि मेरे को ये जाता है यार पता। और हमारा लिटरली ऐसे नहीं होता कि कोई ऐसे हेलो आया और आज पता है क्या हुआ, ऐसे बात शुरू होती है।
ये चीज तो है, सेम मेरे साथ भी ऐसा होता है। और खैर रैपिड फायर चल रहा है यार, मैं फिर अपने उसमें घुस गया।
कोई नहीं सर, जिंदगी रैपिड फायर में है ही नहीं, जिंदगी है लंबी बातों में।
हाँ ये तो है, लंबी बातों में जिंदगी, रैपिड फायर क्या है, क्या ही कर लेंगे रैपिड फायर करके, नहीं करेंगे <laughs> एक में और क्या।
हाँ, नहीं करेंगे, अपना पॉडकास्ट है, आपने कौन सा क्या किसी को जवाब थोड़ी देना है यार।
हाँ तो ये चीज तो सेम मेरे साथ भी होती है कि मतलब कभी वैसे तो ज्यादातर उसका ऐसा रहता है ना कि मैं घर जा रही हूँ 4 दिन के लिए, बट 4 दिन नहीं होता, सुबह जाती है शाम को आ जाएगी या 2-3 घंटे में आ जाएगी। या फिर मैं ऐसा, मेरे साथ ऐसा हो जाता है कि एक तो छोड़ने चले गए, 2-3 घंटे बाद फिर मिलने चले गए, और मिलने गए तो फिर लेके ही आ गए साथ में।
<laughs> बस ऐसे ही कुछ है सर।
घर पास होने के ये फायदे होते
बढ़िया है सर, आपको शादी में ना वाइफ से ज्यादा एक अच्छे दोस्त की जरूरत होती है, और अच्छा दोस्त मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं।
हैं। बिल्कुल ये तो है। तो आप दोनों मतलब कैसे मिले थे, कॉलेज फ्रेंड्स या?
काइंड ऑफ कॉलेज के ट्यूशन पे, कॉलेज में ना एक हमारा होता था कि एक ही बार मैं ट्यूशन गया था कॉलेज में के दौरान, मेरा कुछ एक सब्जेक्ट था, साइंस का केमिस्ट्री का ही कुछ था, और सब सेक्शन में कुछ एग्जैक्टली याद नहीं है, उसका कुछ था गड़बड़ बहुत ज्यादा, क्योंकि उसमें ना कुछ सिलेबस चेंजेस हुए थे उस टाइम पे, और मेरे को मैं पढ़ा ही नहीं, जैसे मैं पढ़ाता रहता था ना तो मैं पढ़ा ही नहीं। तो उन्होंने कुछ क्रैश कोर्स निकाला था 20-25 दिन का कि आओ और करवा देंगे कंप्लीट हम। तो सब हिसार के लगभग लगभग हम सारे पहुंचे थे वहां पे, तो यहीं वहीं मिली थी मोहतरमा। हाँ।
और शादी के लिए जब घर में बताए थे तो घर वाले तुरंत मान गए थे लव मैरिज के लिए?
नहीं सर, उसकी तो कहानी है बहुत बढ़िया। <laughs>
सुनाओ यार, शॉर्ट में सुना दो थोड़ा।
तुरंत मानने वाला सर ऐसा था कि जैसे सर सबके मिडिल क्लास फैमिली की बेसिक सब दिमाग में होती हैं चीजें, वही थी। तो और हम सर 2 भाई हैं सर, बहन कोई है नहीं, तो पेरेंट्स के साथ इतना ज्यादा कभी महिलाओं के बारे में बात करने कंफर्टेबल हुए नहीं।
हम्म।
कभी यही नहीं बताया कि हमारी क्लास में हम लड़कियों के साथ पढ़ते भी हैं, हमारी क्लास में लड़की भी बैठती हैं, ये भी कभी बात नहीं हुई घर पे। मतलब इतना तक डर भी लगता था और इतना कंफर्टेबल लेवल नहीं था, हमारे कंफर्ट नहीं था। तो हमने थोड़ा सा चलाया दिमाग, मैंने कहा यार कैसे बताया जाए, बताना तो पड़ेगा। तो फिर मैं सोचा यार मम्मी को बताएंगे, पर मम्मी को भी डायरेक्ट नहीं बताएंगे, मम्मी के साथ भी इतना ज़्यादा ओपन अप कभी हुए नहीं। क्या यार भाई को बताते हैं, उसको बताएंगे आगे कि भाई तू बता के आ। फिर एक दिन मैं भाई को बोला चल क्या खाएगा, क्या है ये, आज कैसे इतना तुम <laughs> प्यार बरसा रहा मेरे पे। मैंने कहा नहीं कुछ खाते हैं, पिज्जा खा के आते हैं चल। कहते ठीक है चलो। गए हम, पिज्जा विज्जा खाया। मैंने ना ऐसी साइड गाड़ी टर्न कर ली जो थोड़ा लंबा रास्ता था। तो कहते वहां क्यों जा रहा है? मैंने कहा नहीं काम है। मैंने कहा एक बात करनी थी। तो भाइयों में भी ऐसे कुछ ज्यादा कभी डिस्कशन हुई नहीं इस तरीके से, एज गैप काफी है, 5-6 साल का गैप है, तो कभी वो मतलब जब मैं जवान हुआ तो वो बच्चा था, जब वो जवान हुआ तो अपन इतने मैच्योर हो गए, तो कभी ऐसी बात हुई नहीं ज्यादा इस बारे में। तो मैंने उसको हिम्मत करके बोल दिया, मैं छोटा भाई है, बोल दिया। गाड़ी में 3-4 मिनट का साइलेंस, बिल्कुल साइलेंस सर। उसके बाद फिर थोड़ा वो भी इसकी उसको समझ रहा है कि अच्छा ठीक है चलो बढ़िया है। फिर वो 3-4 चीजें पूछ रहा है, अच्छा कहाँ है, वैसे हैं वैसे, ठीक है। फिर उसके 15 दिन मैं चुप। 15 दिन बाद मैंने उसको कहा कि आज मैं ना लंच करने के लिए घर नहीं जाऊंगा, आज मेरे को एक एक काम है, तो तू ऐसे करियो मम्मी को बता दियो। वो कह रहा है अच्छा इसलिए बताया था तूने मुझे। मैंने कहा नहीं देख अर्जेंट है, बताना जरूरी है, तो बता दियो। मेरी एक्सपेक्टेशन थी गाली उसको भी पड़ेगी मेरे को भी, बट उल्टा हुआ। मम्मी को बताते ही मम्मी वाज लाइक हैं सच्ची, फोटो तो दिखा। मतलब जैसे उसने मेरे को ये बताया ना तो मेरी उम्मीद थोड़ी सी हो गया है, सही है।
ये कब की, 2021 की बात है या 22 की?
शादी से 3-4-5 महीने पहले बताया था, ज्यादा पुरानी बात, तब ऐसा नहीं गैप नहीं डाला जाता, मतलब गैप नहीं हुआ, शादी हो गई थी उसके 4-5 महीनों के बाद।
एक्सपेक्टेशंस।
तो ये 21 की बात है। और बस फिर मम्मी को पता तो पापा को पता, एक ही बात है। पापा का रिएक्शन स्टार्टिंग में थोड़ा सा ऐसे, मतलब मम्मी पापा का तो जो बातचीत हुई हुई, तो पापा के साथ मेरा ये एक रिलेशन रहा है हमेशा से, एक जेस्चर रहा है बेसिकली ये कि जब भी कुछ अचीव करते हैं पहली क्लास से, मतलब 10th से ही ऐसा रहा है ना कि तो ना पेरेंट्स फादर का आपके साथ एक जेस्चर होता है कि कभी कोई गले मिलता है, कोई पैर छूता है, कोई कुछ करता है। मेरा जेस्चर रहा है मैं फादर से हाथ मिलाता हूँ जब मैं कुछ अचीव करके आता हूँ। मैं क्या डैडी हाथ मिलाओ, फिर वो मुझसे पूछते हैं कि क्या हुआ। ये हमारा कम से कम लगाओ 10-15 साल से ये चल रहा है। तो जैसे मान लो कि कुछ अच्छा हो गया, आप जैसे रिजल्ट आया, पापा हाथ मिलाओ क्यों सिलेक्शंस बहुत सारे हुए हैं, तो बहुत सारे बच्चों ने सिलेक्शन ले लिया क्लास से। तो उस दिन मैंने <laughs> क्या किया, जिस दिन मम्मी ने बताया उससे अगले दिन ब्रेकफास्ट कर रहे थे, मैंने कहा पापा हाथ मिलाओ, उन्होंने मिलाया, कहते अब क्या हुआ है, मैंने कहा कल मम्मी ने बताया होगा। <laughs> तो कहते मेरी चप्पल कहाँ है, मैंने कहा मैं पहना देता हूँ कोई बात नहीं।
मैंने भी दीदी को ही बोला था अपनी, पहले दीदी को मैंने फोटो भेज दी, मैंने बोला मम्मी को बता देना। उस समय मैं बैंक में जॉब कर रहा था। जॉब लगने के बाद, जॉब के पहले तो मैं ऐसा था कि मैं बताऊं कैसे, डर, मतलब डर रहता ना, नहीं कैसे बता दूं यार मैं। जॉब लग गई तो मुझे लगा नहीं यार अब जॉब लग गई, और मम्मी लोगों का रहता है ना, हाँ बच्चा सेटल हो गया है, अब ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है। तो जॉब में जाते साथ ही एक महीना हुआ था, मैंने दीदी को बोल दिया, दीदी आई हुई थी यहाँ छुट्टियों में, तो मैंने दीदी को फोटो भेज दी, मैंने बोला दीदी तू ना बता दे।
और ये मत बोलना कि मैंने बोला है, बता उस तो बता दे। तो दीदी ने मम्मी को बताया, मम्मी ने फोटो वोटो देखी, मम्मी बोलती है मेरे तरफ से तो ठीक है, लेकिन जो इसके पापा बोलेंगे <laughs> वही आखिरी फैसला है। तो फिर उसके बाद रही बात, फिर चलती रही, क्योंकि हमारा वही हो गया ना, हम पंजाबी वो साउथ इंडियन, तो फिर वो टू स्टेट्स वाला पूरा मतलब था कि मतलब कैसे ही बोले साउथ इंडियन है, इडली डोसा, इडली डोसा, इडली।
मुझे पता ही है, अपनी बात हुई भी थी I think इस बारे में, जब आपकी शादी हुई उससे काफी 3-4-5 महीने पहले से ही बातचीत हो रही है, और आपने मेरे को बताई भी थी ये बात सारी की सारी कि थोड़ा सा अभी चल रहा है।
पापा का तो ऐसा था कि पापा को ऐसा लगता था यार हमको तो इडली डोसा खाना पड़ेगा ऐसा डेली। और अब ऐसा सीन है शादी के 3-4 साल बाद, अब पापा दिल्ली जाते हैं रिश्तेदारों से मिलने, तो वहां तारीफ करके आते हैं, आप कभी रायपुर आओ इडली खिलाते हैं आपको।
ये पता क्या है, मैं एक बात समझता हूँ सर, कुछ कुछ ना <clears throat> कुछ स्टीरियोटाइप्स बने हुए हैं और कुछ कुछ अलग, कई लोगों घर वालों ने कई कई वहम बनाए हुए हैं, कई कई चीजें, एक आइडियोलॉजी, एक मेंटालिटी बनी हुई है, और हम बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कशन करके, बात करके, कन्विंस करके, प्यार से अगर हम उन स्टीरियोटाइप्स को ब्रेक करते जाएं ना, तो आगे आने वाला जो फ्यूचर होगा एटलीस्ट हमारी पूरी आने वाली फैमिली के लिए वो बहुत अच्छा और पॉजिटिव रहेगा, और ये इम्पैक्ट और जगह पे भी डालेगा।
बिल्कुल।
जैसे हमारे यहाँ पे क्या आता था सर, लव मैरिज को लेके बहुत ज़्यादा फैमिली में थोड़ा बहुत रहता था इस बारे में लेके कि सक्सेसफुल नहीं होती, अरेंज ज़्यादा सक्सेसफुल के चांसेस होते हैं, या फिर और भी कई सारे स्टीरियोटाइप्स बने हुए थे। They literally से कि आज कि सर हम गलत थे, they admit इस बात को लेके।
लगभग हर जगह यही चलता है, हर जगह हर मतलब यही चीजें चलती है। बहुत 2% ही ऐसे लोग होंगे जो ये सब चीजें नहीं सोचते हैं या नहीं बोलते हैं, बट ये मेंटालिटी बनी हुई है, वो बहुत पुराने जमाने से ये चलती आ रही है। अब शायद आगे जाके चेंज हो जाए, शायद।
टाइम के साथ ये चीजें इम्पैक्ट तो डालती ही हैं, और जो हमारे पेरेंट्स बिलीव करते हैं वो चार लोगों को और बताते हैं, तो इम्पैक्ट तो जाता ही है। और सर रैपिड फायर आपका स्लो हो गया।
रैपिड फायर को छोड़ो, मारो गोली रैपिड फायर को। अपन एक काम करते हैं, टैगिंग करते हैं। तो आपसे हम ये चाहते हैं कि आज studified चैनल, यूट्यूब चैनल के ओनर Aashish arora जी यहाँ पर मौजूद हैं, पधारे हुए हैं, तो वो किसी एक
<laughs> ये ऐसे वो जागरण वाली अनाउंसमेंट लग रही है, ये आए हैं 251 रुपए कुमार आशीष की तरफ से।
<laughs> जागरण वाले से एक अच्छा वो उसी तरीके से बोल दूं क्या फिर?
बढ़िया लगेगा ऐसे करके, ऐसे फिर माइक उठा के hello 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 hello.
जयकारा शेरा वाली दा बोल साचे दरबार की जय।
जय।
आज यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं Aashish arora जी, जो कि आए हैं studified चैनल से।
<laughs>
हम चाहेंगे कि आप किसी एक ऐसे यूट्यूबर को टैग करें जिनका मतलब एजुकेशन लाइन से वो हो ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट वो यूट्यूबर होने चाहिए। तो आशीष जी, एक टैग हम चाहते हैं आपसे।
मैं टैग करने वाला हूँ यहाँ पे कैरी मिनाटी को। <laughs>
कांटेक्ट भी करवाना पड़ेगा फिर आपको। म्यूट हो गया, म्यूट।
मैं उनका बिजनेस मेल उनके उस पे होगा, मैं चेक करके दे दूंगा।
<laughs> नहीं नहीं, ऐसा नहीं, कांटेक्ट करवाना पड़ेगा फिर।
अरे आपने सबका लगभग ले तो लिया पॉडकास्ट यार, किसका रह रहा है किसके।
नहीं नहीं, बहुत है यार, बहुत है। आप किसी को भी टैग कर सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं है। बहुत है यार। आजकल तो मतलब ऐसा ना, पहले एक बोला जाता था ना कि पत्थर कहीं पर भी पत्थर मारो इंजीनियर को लगेगा, वैसा अभी अभी कहीं भी ऐसे पत्थर एक कंकड़ मारो यूट्यूबर को लगेगा, ऐसा है।
<laughs> यूट्यूबर को लगेगा।
तो आप टैग कर सकते हैं, 2 3 4 जितने मर्जी टैग हों आप कर सकते हैं।
अच्छा अच्छा ठीक है, बढ़िया है। अभी हम आपको बताएंगे, मेरे को तो पॉज लेता हूँ, एक कट कर देना, मैं सोच लेता हूँ क्या है, मतलब ऐसे, क्योंकि ना आपने बहुत सारे ले लिए जो अपने आसपास रहते हैं उन सबका तो ले ही लिया सबका।
बिल्कुल। अरे जो आपके आसपास रहती हैं उनको तो भूल ही गए।
अच्छा ले सकते हैं क्या ऐसे घर वालों का नाम भी?
हाँ, क्यों नहीं ले सकते, बिल्कुल ले सकते हैं।
ठीक है, पारुल मैम को बुलाइए आप। <laughs>
बिल्कुल। <laughs> वो तो पहली प्रायोरिटी है, उसके बाद दूसरी प्रायोरिटी और किसको बुलाया जाए।
और आप अपना कोर एजुकेटर टीम हो चुकी है, और साथ में अब मैं कहता हूँ यार अपने सीनियर ऑफिस में जो सीनियर मेंबर्स हैं उनको भी लेके आओ। मैं तो कहता हूँ जो सब चीज़ें थोड़ा सा रोमन सर से बात करो, रोमन सर को भी बुलाओ आप, उनसे भी थोड़ी सी डिस्कशन हो अबाउट कि अनअकैडमी क्या क्या करती है, क्योंकि बहुत कम, बहुत कम लोग हैं यार अनअकैडमी सोचते हैं कि अनअकैडमी सिर्फ अपने बिजनेस का सोचती है, मार्केट में ये लगता है। हमको बैकएंड पे पता है कि इक्वली ऑब्वियसली बिजनेस अब प्रॉफिट में नहीं जाएगी कंपनी तो कोर्सेज कैसे निकालेगी, 2 साल में बंद पड़ जाएगी, आपके एजुकेटर्स नहीं पढ़ा पाएंगे आपको, तो प्रॉफिट तो वो सोचेगी सोचेगी, बट उसके साथ साथ बहुत सारे काम भी करती है अनअकैडमी आप सभी के लिए, तो वो भी सामने आने जरूरी है। तो आप अनअकैडमी के सीनियर मेंबर्स को लेके आओ, रोमन सर को भी टैग कर देता हूँ मैं, रोमन सर। और इसके अलावा आप एक दिमाग में और भी नाम आ रहा है, आशीष गौतम सर
वो तो आने वाला
जीए के लिए, वो मतलब क्योंकि अभी आपने कपिल सर का तो हो गया है।
काफी पहले ही बात हो चुकी है, बट एक्चुअली मैं फिर बीच में चला गया, और तो वो तो उनके साथ तो होने ही वाला है बहुत जल्द।
चलो बढ़िया, और बताओ।
चलिए रोमन से कांटेक्ट करते हैं, फिर देखते हैं उनके पास इतना समय है कि नहीं कि वो आधा पौन घंटा निकाल सके। वैसे निकाल लेंगे,
निकाल लेंगे, ऐसी बात नहीं है,
घर की बात है।
घर की बात है। <laughs> कंटेंट सेल्स टीम, घर की बात है।
घर की बात। चलिए, तो काफी अच्छा लगा आपसे बात करके। और दोस्तों, तो यहाँ पर जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं उन सभी को मैं ये कहना चाहूंगा कि बने रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। इंस्टा आईडी आप लोगों को नीचे दिख जाएगी, आप फॉलो कर सकते हैं हम दोनों को। और आशीष सर के चैनल को फॉलो करिए अगर आप क्वांट पढ़ना चाहते हैं तो studified चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और REASONING पढ़ना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हालांकि सब्सक्राइब किए हुए होंगे शायद पहले से तभी देख रहे हो, नहीं किए हो तो तुरंत कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। All the best, you can and you will, अगर आप चाहें।